नेचर लवर्स देखिए, आज हम एक ऐसा पौधा दिखाने जा रहे हैं जो पहाड़ों पर जहां रेनफॉल होता है और स्नोफॉल ज़्यादा होता है वहां पर होता है। इसके सारे पार्ट दवाइयों में प्रयोग किए जाते हैं और इसका तेल कच्चा तथा पका हुआ दोनों प्रयोग किए जाते हैं खाने में तथा दवाइयों में। This plant found in Uttarakhand and Himachal Pradesh at 1600 to 2500 meter height, Sikkim, Khasi Hills, Jaintia Hills of Meghalaya for medicine, fuel wood, fodder, erosion control and biofencing आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। Used as antibacterial and antioxidant. Part used leaves, fruit, seeds and roots, सभी भाग लगभग प्रयोग किए जाते हैं। Many forest species supply food and other edible things to animals and humans. ये देखिए, अब हम यहाँ पहुँच गए हैं। ये यहाँ पर बहुत अच्छा मौसम अब हो गया है। यहाँ पर जो स्नोफॉल होता है उस टाइम में ये बहुत आयत से देखने को मिलता है। ये देखिए, हम यहाँ आ गए हैं और ये देखिए, ये वाला पेड़ है जो हम देखने आए हैं। अब यहाँ पर आसपास में खूब सारे ये हो रखे हैं और अच्छी तरह से हम आपको दिखा रहे हैं। इसके सारे पार्ट यूज किए जाते हैं और मस्कुलर पेन वगैरह कोई भी बीमारी हो सब इससे ठीक हो जाती हैं। इसकी कॉमन नेम Bhekal, भंकेल, भंगाल, बेकरा, चिरारा, धतिला, धंतएल, Himalayan wild cherry, Himalayan cherry Prinsepia आदि नामों से इसे जाना जाता है। इसका botanical name Prinsepia utilis that belong to Rosaceae family. अब देखिए, यहाँ पर देखिए सारे प्लांट यही ग्रो हो रखे हैं। इसका तेल खाने में और दवाइयों में प्रयोग किया जाता है। सूरजमुखी से अच्छा होता है और सरसों के तेल के बराबर होता है। इसे अगर हल्का सा गर्म कर लें तो ये छोटे-छोटे बच्चों की मालिश करने में भी काम आता है और बड़ों के काम भी आता है।
ये देखिए कितनी अच्छी तरह से पेड़ बर्फ में हो रहा है। इसके ऊपर बर्फ लदी हुई है। आहा।
तो आप देख ही रहे हैं किस तरह से जो है ये फल फूल रहा है। यहाँ पर ये देखिए कितने अच्छे अच्छे फ्लावर इस पर आ रहे हैं। ऊपर स्नोफॉल हो रहा है, ठंड से लोग कांप रहे हैं, लेकिन जो है ये खुश है और बहुत ही अच्छे इस पर फ्लावर आ रहे हैं। इस पर अच्छे अच्छे सीड आते हैं, जैसे मूंगफली के दाने आपने देखे होंगे, इतने बड़े फ्रूट और बीज इसके आते हैं जिनमें तेल होता है, अच्छी मात्रा में तेल होता है, अच्छा तेल निकलता है। तो इसके तेल को पूरे जो पहाड़ों का एरिया है जहाँ पर बर्फ़ पड़ती है वहाँ पर यही प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये बॉडी को वार्म रखता है, गर्म रखता है और जो मस्कुलर पेन होता है उसको भी ख़त्म कर देता है। और इसको दवाइयों में प्रयोग करते हैं, साबुन बनाने में प्रयोग करते हैं। Propagation by seeds, harvesting time May to June. जून के लास्ट वीक में अगर हार्वेस्ट करते हैं तो सीड में ऑयल की मात्रा अधिक निकलती है।
The root powder is a proven anthelmintic. Anthelmintic के रूप में रूट का पाउडर प्रयोग किया जाता है। देखिए अब पहाड़ियाँ जो स्नोफॉल से ढक चुकी हैं और अब भी पेड़ ये बहुत ही अच्छी तरह से है और इसी तरह बर्फ में रहेगा। नेचर ने बहुत ही अच्छे पेड़ बनाए हैं। अब सैलानी आने लगे हैं घूमने।
घूमने आइए जड़ी बूटियाँ और स्नोफॉल देखने, आपको बहुत आनंद आएगा।
तो देखिए ये लोग यहाँ का आनंद ले रहे हैं स्नोफॉल का और हम भी यहाँ पर आए हुए हैं। इसके फूलों की शाखा को पालतू पशुओं में फूड पॉइजनिंग होने पर उसके ऊपर घुमाया जाता है, जिससे वो ठीक हो जाते हैं, तो वो पशु भी ठीक हो जाते हैं। Thanks a lot for watching complete video and if you like it please don't forget to share, like the video and subscribe my channel for more knowledgeable informative videos.